राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को तहे दिल से नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको चातुर्मास में हर शनिवार को पीपल सींचने की एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। आशा करती हूँ यह आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी चातुर्मास में पीपल सींचने की कहानी सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो। और हमेशा की तरह अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम चातुर्मास में पीपल सींचने की एक कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव का नाम चंपापुर था। उस गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटा बहू और एक बेटी के साथ रहती थी। वह बुढ़िया अपनी बहू को बेटी की तरह ही रखती थी। बुढ़िया माई अपनी बहू को बेटी से भी ज़्यादा मानती थी। घर में कोई भी खाने पीने पहनने ओढ़ने की चीज़ें आती तो अपनी बेटी से पहले बहू को पूछती थी। दोनों सासू बहू बड़े ही प्रेम भाव से रहती थी। जब बहू ने भी सास में माँ की छवि पाई तो उसने भी सास को कभी सास नहीं माना, बल्कि माँ से भी बढ़कर माना। बुढ़िया माई अपनी बहू से ऐसा बर्ताव इसलिए करती थी, उसके पीछे की वजह भी जानते हैं। जब वह बुढ़िया माई बहू बनकर इस घर में आई थी तो उसकी सास ने उसके साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया था। उनकी सास घर का सारा काम करवाती, झाड़ू बुहारी बर्तन कपड़े इत्यादि। साथ ही रोज परिंडे में पीने का पानी ताज़ा भरवाती थी। पहले के समय दो तीन कोस दूर जाकर कुएं पर से पानी लाना पड़ता था। चाहे तबीयत कितनी भी खराब हो, घर का सारा काम करना ही पड़ता था। ससुराल में सबके खाना खाने के बाद बहू को खाना मिलता था। कभी सब्जी बचती थी, कभी नहीं बचती थी। और रोज रात्रि में सासू के पांव दबाने होते थे। जब सासू सो जाती थी तभी वह सोने के लिए कमरे में जाने की उन्हें इजाज़त मिलती थी। ससुराल में छोटे हों बड़े हों, सबसे लंबा घूंघट लेना पड़ता था, चुप रहना होता था। बड़ों के बीच में बोलने की इजाज़त नहीं होती थी। और भी अनेक पाबंदियां उस बुढ़िया माई की सास उससे लगवाती थी।
तभी उन्होंने सोच लिया था कि जब मैं सास बनूंगी तो मैं अपनी बहू को बेटी की तरह ही रखूंगी, उसके साथ ऐसा बर्ताव नहीं करूंगी जैसा बर्ताव मेरी सास मेरे साथ कर रही है। यही वजह है कि वह बुढ़िया माई अपनी बहू को बेटी की तरह मानती थी। इस तरह उनका समय हंसी खुशी बीत रहा था। तब एक बार की बात है, बुढ़िया माई बीमार पड़ गई और ऐसी बीमार पड़ी कि उसने खाट ही पकड़ ली। बहू ने अपनी सास की खूब सेवा टहल करी। तब एक दिन सास ने बहू से कहा कि बहू, मेरे मरने के बाद तुम्हें ही मेरी बेटी का ध्यान रखना है, इसे अपने बच्चे की तरह रखना, इसे कभी कोई दुख होने मत देना। जब यह विवाह लायक हो जाए तो अच्छा घर वर देखकर इसका विवाह कर देना और बहू इसे हमेशा अपने साथ रखना। अगर तुम मायके जाए तो इसे अपने साथ लेकर जाना। बहू, तुम मुझे वचन दो ताकि मेरी सांस निकल सके। तब बहू ने अपनी सास को वचन दिया कि सासू माँ, मैं ननद बाई सा का खूब अच्छे से ख्याल रखूँगी और कोई भी गलती अगर उनसे हो गई तो मैं उन्हें कुछ नहीं कहूँगी, अपने बच्चे की तरह सीने से लगा कर रखूँगी। और जब वे विवाह लायक हो जाएंगी तो अच्छा घर वर देखकर धूमधाम से ननद बाई का विवाह भी करूँगी, आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए। उसके कुछ समय बाद बुढ़िया माई स्वर्ग सिधार गई। अब भाभी अपनी ननद का खूब अच्छे से ख्याल रखती। भाभी अपनी ननद को किसी चीज़ की कोई कमी नहीं होने देती थी। अच्छे से अच्छा खिलाती, अच्छे से अच्छा पहनाने लगी और जहाँ भी वह जाती तो अपने साथ अपनी ननद को लेकर जाने लगी। तब एक बार की बात है, चातुर्मास का महीना लग रहा था। तब भाभी ने चातुर्मास में हर शनिवार को पीपल सींचने का नियम लिया तो वह अपनी ननद को भी अपने साथ ले जाने लगी। भाभी जैसे पूजा करती, कुंवारी ननद भी वैसे ही पूजा करने लगी। भाभी अपने मन में हाथ जोड़कर पीपल देवता से विनती करती कि हे पीपल देवता, मुझे एक लड़का देना। तो ननद भी हाथ जोड़कर मन में कहती कि हे पीपल देवता, जो आप मेरी भाभी को दो वही मुझे भी देना। इस तरह पूरे चातुर्मास में ननद भाभी पीपल की पूजा करने के लिए जाने लगी।
इस तरह पूरा चातुर्मास का महीना बीत गया। पीपल देवता सोच में पड़ गए कि भाभी को तो मैं पुत्र दे दूंगा, लेकिन कुंवारी ननद को पुत्र कैसे दूं। तब पीपल देवता ने दोनों की इच्छा पूरी करी। तीन महीने बाद भाभी को गर्भ ठहर गया और ननद के हाथ में भी एक छाला हो गया। नवे महीने बाद भाभी को एक पुत्र पैदा हुआ तो ननद के हाथ के छाले में से भी एक बेटे का जन्म हुआ। भाभी ने लोक लाज के भय से, अपनी ननद की बदनामी के डर से पूरे गांव में यह कहा कि मेरे दो जुड़वा पुत्र पैदा हुए हैं। भाभी ने अपने पति से भी यह बात छुपाई। तब एक दिन भाभी कुएं पर पानी भरने को गई तो उसने अपनी ननद से कहा कि बाईसा, दोनों बच्चों का ख्याल रखना। तभी ननद वाला लड़का जोर जोर से रोने लगा। तब ननद ने अपने बच्चे को झूले में सुलाया और लोरी सुनाने लगी। वह बार बार एक ही लाइन दोहरा रही थी, बिना बाप का कान जी बोल कहाँ से आया जी, बिना बाप का कान जी बोल कहाँ से आया जी। बार बार वह यही लाइन गाती रही। वहीं उसका भाई बैठा हुआ था। उसने जब यह लोरी सुनी तो उसे बड़ा अजीब लगा। उसने सोचा कि बहन कुंवारी है, छोटी है, उससे ये बात पूछना ठीक नहीं। तभी उसकी पत्नी कुएं पर से पानी भर कर आ गई। पति ने अपनी पत्नी से पूछा कि अभी तुम्हारे जाने के बाद हमारा बच्चा रोने लगा तो मेरी बहन उसे झूले पर सुलाकर एक लोरी सुना रही थी। उस लोरी की लाइन इस तरह थी कि बिना बाप का कान जी बोल कहाँ से आया जी, लेकिन मैं तो अभी जिंदा हूँ, फिर यह ऐसे क्यों लोरी सुना रही थी। पत्नी ने अपने पति को समझाते हुए कहा कि यह तो छोटी बच्ची है, ऐसे ही बोल दिया होगा, आप इसकी बातों पर ध्यान मत दीजिए। जब पत्नी ऐसे बोल रही थी तो वह अपनी नजरें चुरा रही थी। इससे उसके पति को शक होने लगा। उसने अपनी पत्नी को डांटते हुए कहा कि सच सच बताओ कि बात क्या है। तो उसकी पत्नी की हिम्मत टूट गई और उसने अपने पति को पूरी बात बता दी। तभी उसके पति ने अपने भांजे को गोद में उठाया और गांव में पीपल के पेड़ के पास लेकर चला गया और पीपल देवता से हाथ जोड़कर बोला कि हे पीपल देवता, मेरी बहन तो कुंवारी और ना समझ थी, जो उसने मांगा वो उसे नहीं मांगना चाहिए था, लेकिन हे पीपल देवता, आप तो समझदार हैं, अब आप अपनी अमानत वापस ले लीजिए। अगर गांव में यह बात फैल गई कि मेरी कुंवारी बहन को लड़का हुआ है तो कोई भी मेरी बहन से ब्याह नहीं करेगा, जग में मेरी जग हंसाई हो जाएगी, मेरी इज्जत जाएगी जो अलग। और ऐसा कहकर वह रोने लगा। उसके करुण रुदन को सुनकर पीपल देवता का हृदय पिघल गया। तभी उस पीपल के पेड़ के दो फाड़ हो गए और वह बच्चा उस पेड़ में समा गया और पेड़ वापस जुड़ गया। लेकिन पेड़ के आस-पास चबूतरे में एक बहुत बड़ी दरार हो गई। भाई वापस घर आ गया और उसने अपनी बहन के लिए योग्य वर ढूंढने में लग गया। सुबह जब गांव वालों ने पीपल के पेड़ के पास चबूतरे पर दरार देखी तो सब तरह-तरह की बातें करने लगे। कोई कह रहा था कि इस पीपल पर किसी ने मूठ चला दी, तो कोई कह रहा था कि पीपल के पेड़ में से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी प्रकट हुए होंगे, इसीलिए यहाँ दरार हो गई। तो कोई कह रहा था कि पीपल के पेड़ में से शनिदेव प्रकट हुए होंगे। कोई कह रहा था कि इसमें अलक्ष्मी प्रकट हुई होगी। जितने मुंह उतनी बातें होने लगी। कुछ दिनों के बाद बात आई गई हो गई, लोग सारी बातें भूल गए। इस तरह समय बीतने लगा। तब एक दिन भाई ने घर में होम करवाया, पूरे गांव को होम में बुलवाया। होम में आहुतियां दी गई, लेकिन यज्ञ में ज्योत ही नहीं आ रही थी। घी का पूरा डिब्बा उसमें उड़ेल दिया, लेकिन ज्योत ही प्रकट नहीं हो रही थी। उसमें से धुआं ही धुआं निकल रहा था। तब गांव के एक समझदार व्यक्ति ने भाई से कहा कि अरे बेटा, अगर कोई तुम्हारी मुंह बोली बुआ हो, बेटी हो, भांजा हो, कोई भतीजा हो तो उसे बुलवाओ, तभी यज्ञ में जोत आएगी। तब भाई ने कहा, मेरे कोई मुंह बोली बहन, बुआ, भतीजा, भांजा नहीं है, मेरे तो केवल ये एक बहन है जो यही मेरे पास है। तब गांव के सरपंच ने कहा कि यह बहुत बड़ा अपशकुन है, किसी पंडित महात्मा को बुलाकर पूछना पड़ेगा। तब गांव के बाहर से एक महान वेद शास्त्रों के ज्ञाता एक महान ज्योतिषी को बुलाया गया और उन्हें पूरी बात बताई गई। वह पंडित बहुत बड़ा ज्ञाता था। उसने थोड़ी देर के लिए अपनी आंखें बंद करी, ध्यान लगाया और फिर उसने पता लगा लिया कि इनके बहन को एक भांजा हुआ था। तब उसने आंखें खोली और भाई से कहा कि हे पुत्र, तुम अपने भांजे को लेकर आओ, तभी यह यज्ञ संपूर्ण होगा और तभी इसमें जोत आएगी। तब भाई ने कहा कि मेरे कोई भांजा नहीं है, मेरी बहन तो अभी तक कुंवारी है।
भांजा कहाँ से आएगा? तब उस पंडित ने कहा कि अरे भाई, पीपल देवता ने तुम्हारी बहन को एक बेटा दिया था, तुम उसी भांजे को लेकर आओ, तभी तुम्हारा ये यज्ञ पूरा होगा। यह सुनते ही सारे गांव वालों को बड़ा आश्चर्य हुआ। सभी गांव वालों ने और सरपंच ने भाई से कहा कि हे पुत्र, सच्चाई क्या है हमें भी बताओ। तुम्हारी बहन को पीपल देवता ने कब और कैसे पुत्र दिया? तब भाई भाभी ने पूरे गांव वालों को, सरपंच को पूरी सच्चाई बताई। भाई ने कहा कि बदनामी और शर्मिंदगी की डर से मैंने उस पीपल देवता के द्वारा दिए गए पुत्र को वापस पीपल देवता को ही सौंप दिया था। तब गांव वालों ने, सरपंच ने और पंडित जी ने भाई से कहा कि बेटा, इसमें शर्मिंदा होने की कोई बात नहीं है। पीपल देवता ने तुम्हारी बहन को बेटा दिया है, ऐसी किस्मत हर किसी को नहीं मिलती। तब सभी गांव वाले, सरपंच, पंडित जी, भाई भाभी, ननद ढोल नगाड़े बजाते हुए, पीपल देवता के गीत गाते हुए पीपल के पेड़ के पास पहुँचे। तब भाई ने पीपल देवता से माफ़ी मांगी और कहा कि हे पीपल देवता, मैंने बदनामी के डर से अपना भांजा आपको सौंप दिया था, लेकिन आज मैं ही अपना भांजा आपसे वापस मांगने आया हूँ। हे पीपल देवता, मेरा भांजा आप मुझे वापस लौटा दीजिए। तभी वहाँ वापस से पीपल के दो फाड़ हो गए और उसमें से उसका भांजा बाहर आया। उसी समय उसकी बहन के आंचल से दूध की धार उसके बेटे के मुख पर गिरी तो पूरे गांव वालों को यकीन हो गया कि यही इसका पुत्र है। तब खूब धूमधाम से गाजे बाजे के साथ पीपल देवता के गीत गाते हुए भांजे को साथ लेकर सभी घर आए। घर आने के बाद भांजे ने जैसे ही यज्ञ में आहुति दी तो ज्वाला इतनी ऊंची उठी कि सभी गांव वालों को महान आश्चर्य हुआ। तब उस भाई ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी चातुर्मास में शनिवार को पीपल के पेड़ को सींचे, इससे निर्धन को धन मिलता है, निसंतानों को संतान सुख मिलता है, कुंवारों को अच्छा घरवर मिलता है, बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिलता है। हे पीपल देवता, चातुर्मास में शनिवार के दिन पीपल सींचने का फल जैसे आपने भाभी और ननद को दिया वैसे सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को।
घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको चातुर्मास में पीपल सींचने की एक पौराणिक कहानी सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।